आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिल्कुल देसी अंदाज में paneer की सब्ज़ी। इतनी ज़बरदस्त कि एक बार खा लेंगे ना तो ढाबा होटलों की paneer की सब्ज़ी खाना भूल जाएँगे। और ख़ास बात इसमें ये है, इसमें ना तो हम paneer masala का और ना ही हम कुटे हुए मसाले का इस्तेमाल करने वाले हैं। बहुत ही हम सिंपल तरीके से इसको बनाएँगे, लेकिन खाने में इतनी लाजवाब कि आपने ऐसी paneer आज तक खाई नहीं हो। इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें सारी छोटी से छोटी चीज़ें आपको क्लियर करूँगी जो सब्ज़ी के जायके को बहुत ज़्यादा बढ़ाती हैं। और मोस्टली लोग ये गलती करते हैं तो उनकी सब्ज़ी जो है ढाबे जैसी नहीं बनती है। तो ये सब्ज़ी ढाबे से भी अच्छी बनेगी और बहुत ही सिंपल मसालों के साथ, बिल्कुल बेसिक मसाले हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की ये paneer की recipe.
हाय एवरीवन, मैं हूँ Raksha और Raksha ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज आपकी Raksha फिर से हाजिर है आपके लिए एक नई recipe के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो paneer बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है हरी मटर, बिल्कुल फ्रेश मटर है यहाँ। और ये मैंने ली है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट। यहाँ पर लहसुन मैंने चार कली, हरी मिर्च एक और एक टुकड़ा अदरक का लिया है। लहसुन हम ज़्यादा नहीं लेंगे। और यहाँ पर मैंने ली थी चार मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने चॉप कर लिया है। अब यहाँ पर एक बात याद रखिए कि मोस्टली लोग मिक्सी में पीस लेते हैं प्याज को, फिर उसकी ग्रेवी बनाते हैं, लेकिन आप इस तरह से चॉप कर लीजिए। अगर चॉपर नहीं है तो आप कद्दूकस कर लीजिए, अगर कद्दूकस भी नहीं है तो आप चाकू से बिल्कुल बारीक इसको काट लीजिए, यानी कि चॉप कर लीजिए। चॉप की हुई प्याज से जो ग्रेवी बनती है ना, हल्की सी दरदरी बनती है, वो बहुत टेस्टी लगती है। अगर मिक्सी से पीसेंगे तो प्याज एकदम स्मूथ हो जाती है, प्यूरी बन जाती है, तो वो जो हमारी ग्रेवी बनेगी ना तो एकदम स्मूथ बनती है, उतना मज़ा नहीं आता है जितना इस ग्रेवी में मज़ा आता है। एक बार ट्राई करके देखिएगा। तो मैंने चॉपर से ही टमाटर को भी चॉप कर लिया है। तो तीनों चीज़ें आप देख सकते हैं, अदरक, लहसुन और प्याज, टमाटर, सब तीनों एक जैसे ही मैंने किए हैं। और यहाँ पर मैंने ली है तीन लहसुन की गांठें। अब आप कहेंगे इसका क्या करना है, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, फिर आपको समझ में आएगा इसका क्या करना है। तो हम देसी अंदाज में paneer की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने देसी कढ़ाई ली है, मोटे तल वाली हमने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है। और अब हम इसमें डालेंगे तेल। तो तेल हम थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे, लगभग हम दो बड़े चम्मच यहाँ पर तेल लेंगे। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमने जो तीन लहसुन की गांठें ली थी उन गांठों को हम डाल देंगे। मैंने तीन गांठें इसलिए ली हैं क्योंकि तीन लोगों को इस paneer को सब्जी को खाना है और तीनों लोगों को ही इस तरह से लहसुन खाना बहुत पसंद है। इनको किस तरह से खाना है मैं आपको बताऊंगी, तो आप एक या दो भी डाल सकते हैं। तो इनको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर तेल में अच्छे से भून लेंगे एकदम सुनहरा होने तक। ये बिल्कुल देसी अंदाज की paneer है। जब हमारे यहाँ मंडी में, यानी कि जहाँ मेरे हबी काम करते हैं, ग्रेन मर्चेंट हैं, वहाँ जब खाना बनता है ना, जेंट्स लोग बनाते हैं तो इसी तरीके से बनाते हैं। ऐसे कमाल की paneer बनती है कि आप खाते ही रह जाएंगे।
और साथ में वो मोटे मोटे रोटी के गक्कड़ बनाते हैं, बड़ा ही मज़ा आता है। तो वही paneer मैं आपको घर पर बनाना बताऊँगी। तो आप देख सकते हैं लहसुन को मैंने गोल्डन ब्राउन भून लिया है और अब हम डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट जो कि हमने बना करके रखा हुआ था। तो लहसुन को आपको अच्छे से भून लेना है, कच्चा नहीं रहना चाहिए। उसको किस तरह से खाते हैं मैं आपको बताऊँगी बाद में। और यहाँ पर मैंने डाले हैं लगभग तीन तेज पत्ता और अब हम दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लेते हैं। लगभग आधा मिनट लगेगा फुल फ्लेम पर और ये जो हमने पेस्ट डाला है ये हल्का सा सुनहरा हो जाएगा। तो आधा मिनट जैसे ही हो जाए तब आप इसमें डाल दें चॉप की हुई प्याज। तो यहाँ पर हम प्याज डाल देते हैं और प्याज को भी अब हम यहाँ पर अच्छे से भूनेंगे। अब जो दूसरी चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि प्याज को बहुत अच्छे से नहीं भूनते हैं। एक तो ये कह लीजिए कि मिक्सी से पीस कर डालते हैं तो उन्हें पता ही नहीं चलता कि प्याज कितने अच्छे से भुनी, बहुत देर तक भूनते रहते हैं, उतनी अच्छे से भुनती ही नहीं है जितनी ज़रूरत है। अगर आप चॉप करके प्याज डालेंगे ना तो बहुत अच्छी सुनहरी हो जाती है, थोड़ी ही देर में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अभी देखिएगा कि इसको एकदम एकदम गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए, तभी तक आप इसको भूनना है अगर असली आपको टेस्ट चाहिए तो। ये देखिए, वाह कितना प्यारा कलर आ गया। देखिए ना कितना गोल्डन ब्राउन कलर है, बहुत ही सुनहरी प्याज तैयार हुई है। जब ऐसी प्याज हो जाए, इससे कम नहीं भूनना है, बिल्कुल ऐसी प्याज हो जानी चाहिए, तब हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर। और अब इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो इसमें आप हल्दी बहुत ज़्यादा ना डालें, बहुत से लोग बहुत ज़्यादा हल्दी डाल देते हैं तो उसका जो मेन रियल कलर है ना वो दब जाता है। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ एक छोटी चम्मच हल्दी ही डाली है और अब हम डाल देंगे मटर और मटर को भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और हम थोड़ा सा ही चलाएंगे, लगभग 10 से 15 सेकंड तक ही इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने टमाटर चॉप करके रखे हुए थे या कद्दूकस कह लीजिए हमने करके रखे हुए थे, तो टमाटर हम डाल देंगे और टमाटर को अब हम अच्छे से करेंगे मिक्स। तो टमाटर को हम मिक्स करते हुए लगभग एक मिनट तक इस तरह चलाएंगे ताकि टमाटर खूब अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो लीजिए टमाटर जो है खूब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले में मैं यहाँ पर तीन छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। आप ये जो चम्मच है ना देख सकते हैं बहुत ही छोटी है, इसलिए मैंने सिर्फ तीन चम्मच डाली है। थोड़ी सी बड़ी हो तो आप डेढ़ चम्मच ही डाल सकते हैं। और एक चम्मच मैंने पूरा भर के गरम masala डाला है। बड़ी चम्मच है तो आधा चम्मच ही डालें। और एक चौथाई चम्मच मैंने डाला है यहाँ पर काश्मीरी मिर्च, थोड़ी सी कलर के लिए। जो ढाबे में बनती है ना वहाँ पर food कलर मिला दिया जाता है रेड कलर का, तो उससे कलर दिया जाता है। लेकिन food कलर हम यहाँ पर नहीं मिलाएंगे, तो हम यहाँ पर काश्मीरी मिर्च का यूज़ कर रहे हैं ताकि बहुत बढ़िया कलर आए, एकदम अट्रैक्टिव कलर आए।
तो इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो अगर आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं कलर को, यानी कि काश्मीरी मिर्च को। और अब बारी आती है ग्रेवी के भुनने की। तो इसकी हमें भुनाई बहुत अच्छे से करनी है। भुनाई इतनी करनी है कि जो खुशबू है ना आपके पूरे घर में बिल्कुल फैल जाए। इस तरह से हमें भुनाई करनी है और एकदम ग्रेवी एकदम चमक आ जाएगी, जितना तेल है बिल्कुल ऊपर दिखने लगेगा। हमने बहुत ज़्यादा तेल तो नहीं डाला है, लेकिन जितना भी तेल होगा बिल्कुल शाइन आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं। तो फिलहाल अभी मैंने इसमें एक चीज़ नहीं डाली है, नमक। तो स्वाद अनुसार इसमें हम डाल देते हैं नमक। और अब हम नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अभी हम इसी तरह मिक्स करते हुए इसकी भुनाई हम लगभग एक मिनट तक और करेंगे, यानी कि फुल फ्लेम पर आपको दो से ढाई मिनट तक भुनाई करनी है। इतने में ही ये आ, masala जो है बहुत अच्छे से भुन जाएगा। तो लीजिए masala फाइनली भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे कसूरी मेथी, जो कि बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है। तो यहाँ पर ये मेरी होममेड कसूरी मेथी है, मैंने आपको वीडियो शेयर किया है, आप चाहे तो देख सकते हैं मेरी चैनल पर जा कर के। तो कसूरी मेथी को हम डाल करके अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। तो लीजिए अब फाइनली हमारी जो ग्रेवी है बिल्कुल बन करके है तैयार और बहुत अच्छी आ रही है खुशबू। बहुत आप देख सकते हैं, इसका कलर ही देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है कलर। ये देखिए बहुत ही अच्छी ग्रेवी भुनी हुई है। और अब हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, कुछ लोग सीधे पानी डालते हैं, paneer को बिल्कुल आखिरी में डालते हैं। अब हम डालेंगे यहाँ पर paneer, क्योंकि paneer को हम कच्चा ही यूज़ कर रहे हैं तो इस टाइम हम डाल देंगे तो इससे हल्की सी paneer फ्राई हो जाएगी, ज़्यादा तो नहीं होगी क्योंकि मोस्टली लोग तेल में अलग से तल लेते हैं तो paneer का साइज़ भी छोटा हो जाता है और जो paneer की पौष्टिकता है ना वो ख़त्म हो जाती है। तो कच्चा paneer ही यूज़ करें, थोड़ा सा पहले डाल दें, यानी पानी बाद में डालें, पहले paneer को डाल दें और लगभग आधा से एक मिनट तक paneer को ग्रेवी के साथ भून लें। इससे इसकी जो ऊपर की हल्की सी लेयर होगी ना वो हल्की सी सुनहरी हो जाएगी, ज़्यादा नहीं हल्की सी, तो इससे paneer में भी सौंधापन आ जाता है, टेस्ट बढ़ जाता है। तो लीजिए हमने paneer को भी अच्छे से भून लिया है, लगभग मैंने एक मिनट तक paneer को भून लिया है। तो बहुत ज़्यादा ना चलाएँ स्पैचुला से, वरना paneer का शेप बिगड़ सकता है। तो इस तरह से हमने इसको भून लिया है। अब बारी आती है इसमें पानी की, जो कि फाइनल है। तो हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पर मैं ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी डाला है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, कुछ लोग ग्रेवी गाढ़ी पसंद करते हैं, कुछ लोग पत, पतली ही पसंद करते हैं। तो एक चीज़ और बता देती हूँ कि आप जितनी ग्रेवी अभी बनाएंगे, गाढ़ी करेंगे, अगर इसको रख देंगे आप घंटे दो घंटे के लिए paneer को, तो ग्रेवी और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो अगर आपको तुरंत खाना है तो, तो आप उसी हिसाब से मैनेज कर लें, वरना थोड़ा ज़्यादा पानी डालें अगर आपको थोड़ी देर बाद खाना है तो। लीजिए हमने पानी भी डाल दिया है। अब बारी आती है इसको पकाने की। तो इसको आप ढक करके बिल्कुल ना पकाएं, खुले में ही पकाएं। लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने दें ताकि जो पानी डाला है वो अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए paneer इस तरह से पकना शुरू हो गई है और इसको हम थोड़ा और पकने देते हैं। तो paneer जो है बहुत अच्छे से पक चुकी है, बन चुकी है। तो चलिए अब हम गैस को कर देंगे बंद और paneer को हम चार से पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि जितना धुआँ उठ रहा है ना वो ख़त्म हो जाए, क्योंकि मुझे अभी इसकी प्लेटिंग करनी है। धुआँ की वजह से समझ में नहीं आती इसकी प्लेटिंग। चलिए हम इसको रख देते हैं रेस्ट के लिए। तो लीजिए हमारी गर्मा गर्म paneer की सब्ज़ी बनकर के तैयार हो गई है। बिल्कुल हमने सिंपल तरीके से बनाया है। बहुत से लोग इसमें कुटे मसाले ऐड करते हैं, लेकिन बिल्कुल मत कीजिए, इसको बहुत हैवी मत बनाइए, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाइए, क्योंकि इसमें हमने गरम मसाले का यूज़ किया है तो हमें है कुटे मसाले डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब कुछ उसमें होता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी आपको। और अब बात करते हैं इस गट्ठे के बारे में कि लहसुन का गट्ठे का करना क्या है। आप कहेंगे ये तो रक्षा ने बताया ही नहीं, तो देखिए मैं बताती हूँ, ये देसी अंदाज़ है। इसको क्या करना है, जब आप थाली में paneer सर्व करें ना तो उसमें एक गट्ठा भी सर्व कर लें और उसकी एक एक कली को निकालते जाएं और अचार की तरह खाते जाएं। इसका छिलका इतना सॉफ्ट हो जाता है ना, छिलका अलग हो जाएगा और अंदर की जो कली है वो सीधे आपके खाने में, निवाले में पहुंच जाएगी। बड़ा ही मज़ा आएगा, बहुत ही टेस्ट बढ़ जाएगा। इस तरह से बनाकर तो देखिए एक बार देसी अंदाज में, इतना टेस्टी लगेगी ये paneer कि आप खुद ही कहेंगे कि मैंने ऐसी paneer आज तक नहीं खाई। गट्ठे के साथ तो स्पेशली बहुत अच्छी लगती है। हम लोगों को तो ये गट्ठे इतने पसंद है कि हम लोग कभी-कभी तो आलू की सब्जी के साथ भी ये गट्ठे डाल देते हैं। अब आप कहेंगे यही काम करते ना है क्या, छील छील के एक एक कली? बिल्कुल नहीं, आपको कुछ भी नहीं, एक एक कली आराम से निकलती जाएगी, इतनी सॉफ्ट हो जाती है, बड़े ही आराम से आप इसको खा पाएंगे। तो एक बार ट्राई करके देखिए, फिर बताइएगा मुझे कैसी लगी ये paneer. तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आया होगा ये वीडियो पसंद। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो आपको करना है मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, और अगर आप ऐसे ही अच्छी अच्छी recipes देखना चाहते हैं तो आप हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं और फेसबुक पेज पर फॉलो भी कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।